और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी पोडर खोलने की बात करते हैं कभी जेसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्द लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोडर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोडर खोले जा रहे ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोडर खोले गए अस्युक्त मोर्चा तेह करागा बोडर खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले मस्पी से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंड़ी के बाहर कहीं पर भी वहाँ पर उसकी कुटाई की मसीन लेख जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आटा बिलुकुल ताजा पीस का जाएगा उन लोग को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पर बाजरे काट्टे एक सुना चाकी लगा के बाजरे काट्टा मकी काट्टा ग्यहूं काट्टा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहाई टेक्टरों में समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेचलो तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो कि वो टाइम आगे आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एकर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो कि यदännये आने के अभी से बुस्त आएंगे सने उक्तमर्च अज़ खर कहें सथे हम आएंगे अपनी फसले लेकर आएंगे को और दिली में बेच्चे का हम तो स्योग्तूमअर्चे का फैसला कि वेर्म उसको मानने और हम आज ना वाप आज हम रहेंगे आज वहां पर बोडर पर रहेंगी जंता अब देखेंगे आपको कौन छुटाएगा वहां पर पहले बोट करते थे के जी हमें हम आज हैं नहीं मैं आज पूरा दिन नहीं रहें आज रात कुन नहीं नहीं कर कल दिन मनी रहेंगे ये जंता रहेंगी वहां प जी कोई खाली नहीं तुम छेड़ खाननी करोगे तो यह जंता गाहों की तैयार बट्टी है कि अरबना समालो वही बोर्डरों को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह चेड़ खानए करते हैं डिली सरकार भी करती है 12 सरकार भी और और उप्रदेश सरकार भी करें लुद्नोस चेड़ खाननी करें अपने बोड्न को समालो क आप ढ़िए आते जाते करो अपना घर खेत का काम भी करते और जो में हैं उस पे भी अपना ध्यानद む रहा है और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कि कभी बोडर खोलने की बात करते हैं कि कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोडर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा कर दिखाते रहेंगे कि बोडर खोले जा रहें यह करा जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोडर खोलेगे अर्स्रेयुक्त मोर्चा तेह करागा बोडर खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं बिखरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कुट के दिल्दी के लोगों बिल्लकुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती है बहुत बढ़ा टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं अट्डा बिल्लकुल ताजा पीसक जागा उन लोग को भी मौल के बाहर भी कागा जो बड़े बड़े मोल है जहां पर बाजरे काट एक सुना चाकी लगा के बाजरे काटा मखी काटा ग्यहूं काटा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहाई टेक्टरों में समान जाके और वहां बेच जगे नहीं कहीं पर भी बेच लो तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगे आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बोर्ड रुपे भाई निगा रखो जद आने के अभी जोड़ रत भी जब आएंगे साय स्यक्तिमुर्चे से कह रहें कि 울व लेकिन जो भी स्यकतिमुर्चे का फैसला होगा हम उसको मानने मैं और मैं आजना वहां पर परदेशत्ल्रक्स हें ना मां पर हम रहें आज वहां पर बॉडर पर रहेंगी जिनता थाने आप को कौन चुटा आएकर भावावर में में पहले बोट करते थेए के झी अ में हम आज रही नहीं मैद Loni पूरा दिन लिस नहीं रहे आज रातकुंस घर कल दिन मैं नहीं यह जनता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली नहीं तुम छेड़ खाननी करोगे तो यह जनता गाहों की तैयार बट्थी है कि अरबना समालों वही बोडरों को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में कि यह चेड़ खाननी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है बारा सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्हों चेड़ खाननी करें अपने बोडरों को समालो कि महां पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पर भी अपना ध्य रहा है और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कि कभी पॉर्टर खोलने की बात करते हैं कि कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिस करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज इनोने के वहां का बॉर्टर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा कर दिखाते रहेंगे कि बॉर्टर खोले जा रहे ये करा जा रहा हमने ये का आफके संजूक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहां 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 के बॉर्टर खोलेगे अर्सियुक तुमोर चाहते हैं करागा बोडर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान है जिनकी फसले नहीं कहीं बिखरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंतरी ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेखा जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिल्कुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती है बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिल्कुल ताजा पीस के जाएगा उन लोग को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पर बाजरे काट्टे एक सुटा चाकी लगा के बाजरे काट्टा मकी काट्टा ग्यहू काट्टा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहाई टेक्टरों को समान जायके और वहाँ बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का एरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिन्दे हो गया आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहाँ पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एकर क्या रहे अपनी बोर्ड प्रदेश द्रखो जद आने के अभी जोड़ रत दी जब आएंगे संयुक्त मुर्चा अगर कहगा हम टेक्टरों के साथ माएंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिल्ली में बेक्षे का हम तो संयुक्त मुर्चे से यह कह रहें कि कर लो फैसला लेकिन जो भी संयुक्त मुर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वहाँ पे प्रδαिल्श द्दुखन है, ना वहाँ पे आज हम रहेंगे। आज वहाँ पे बोदर पे रहेगी जंता। अब देखेंगे आपको kोंड छुटा गएगा वहाँ पे। पहले बोत करती ही थे कि आमहिं हम आज इसी नहीं में करोंगे तो यह जनता गाहों की तीयार बढ़ती है अरवना समालो वह बोड रुकों इनको आँखे, आमने भी बहुत काम है पूरे देश भर में, ये छेड़ खान ofere मैं करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है बाराच सरकार भी और ये उत्तर प्रदेश सरकार हैं, दोन्नों छेड़ खाननी करें अपने बॉर्डर को समालो कि महां पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सयुक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगहा रखो बोर्ड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोर्डर खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगिशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोर्डर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बढ़ा चड़ा कर दिखते रहेंगे कि बोर्डर खोले जा रहे ये करा जा रहा है हमने ये कहा कि संयूक्त मौर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा कर बोर्डर खोले गए और संयूक्त के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेखा जाएंगे महीं कुट के दिल्दी के लोगों तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेकनोलोजी आज कल तो वहीं आटा बिलुकु उसी मोलक के बाहर चाकी लगा कर वहीं टेक्टरों में समान जाके और वहां बेच जाएगे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगे आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहाँ पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो जड़े आने के अभी जोरत दी जब आएंगे संयुक्त मौर्चा अगर कहसा हम टेक्टरों के साथ माएंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिली में बीक्षे का, हम तो स्अइक तुमुषे से ऑचे से ये कह रहें कि कर लो फैसला, लेकिन जो भी स्यूख्टुमुषे का फैसला होगा हम उसको माननेगे, और हम आज ना वहाँ पर पर परदे सद्रक्स हैं, ना वहाँ पर आज हम रहेंगे आज वहाँ पर बोडर पर रहेगी जंता अब देखेंगे आपको कोण छुटा आएगा वहाँ पर पहले बोट करते थे के जी हमें हम आज हैं नहीं मैं आज पूरा दिन नहीं रहें आज रात कुन नहीं नहीं अगर कल दिन मनी रहेंगे यह जंता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ा खालनी करोगे तो यह जंता गाहों की तयार बठी है और अपना समालो वही बोडर को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह छेड़ खालनी करते हैं दिल्ली सरकार भी करते हैं बारस सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्नु छेड़ खालनी करें अपने बोडर को समालो वहाँ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सहीग्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगहा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्दे लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा कर दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे हैं यह कर जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोड़र खोले गए अस्युक्त मोर्चा तेह करागा बोड़र खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कुट के दिल्ली के लोगों तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती है बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिलुकुल ताजा पीसका जागा उन लोगों भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पे बाज़रे काट एक सुना चाकी लगा के बाजरे काटा मक्ही काटा ग्यहूं काटा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहाई टेक्टरों को समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगाके किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगे आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो जड़े आने के अभी जोड़त दी जब आएंगे संयुक्त मोर्चा अगर कहगा हम टेक्टरों के साथ माएंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिल्ली में बेक्षे का हम तो सही उक्तुमोर्चे से यह कह रहें कि कर लो फैसला लेकिन जो भी सही उक्तुमोर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज नहां पे प्रदेसर्देक्स है नहां पर आज हम रहेंगे आज वह tähän पे बोडर पर रहेगी जंता ऑप देखेंगे आपको कौन फुटाएगा हॉइगा पहले बोट करते थे के जी हमें हम आज है नहीं नहीं आज पूरा दिन नहीं रहें आज रात कुन नहीं नहीं गर कल दिन में नहीं रहेंगे ये जनता रहेगी वहां पर जो कहते थे हैं जी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ खालनी करोगे तो यह जंता गाउं की तैयार बठी है अर अपना समालो वहीं बोडर को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में कि यह चेड़ खालनी करते हैं दिली सरकार भी करती है बारा सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्हों चेड़ खालनी करें अपने बोडर को समालो कि महां पर आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पर भी अपना ध्यान र और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कि कभी पॉर्टर खोलने की बात करते हैं कि कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगिसन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बॉर्टर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा करते रहेंगे कि बॉर्टर खोले जा रहे यह करा जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मॉर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बॉर्टर खोले गए अस्युक्त मॉर्चा तेह करागा बॉर्टर खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेख जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती है बहुत बढ़िया टेकनोलोजी आज कर तो वहीं आटा बिलुकुल ताजा पीस कर जागा उन लो के बाहर चाकी लगा कर वहीं टेक्टरों में समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिन्दे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहाँ पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो जदेा आने के अभी जोड़ा दी जब आएंगे सहीउक्तुमॉर्चा खर कहेगा हम टैक्ट्रों के साथ माइएंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिल्ली में विच्छए का, हम तो सेयुक्तुमॉर्चे से ये कह रहेंगे, कर लो फैसला, लेकिन जो भी सेयुक्तुमॉर्चे का फैसला होता हम उसको माननेंगे, और हम आज ना वहा Bennett पूर्दे सद्दक्र से हैं, ना महार पाज हम रहेंगे, आज वहां पर बोडर पर रहेगी जंता अब देखेंगे आपको कौन छुटाएगा वहां पर पहले बोट करते थे की हमें हम आज हैँ नहीं मैं आज पूरा दिन नहीं रहें आज रात कुद नहीं नहीं गर कल दिन मनी रहेंगे ये जंता रहेगी वहां पर कोई खाल्ग मैं अनुद है तुम चटागानी करोंगे तो यह जनता गाहों की तयार बड़ती है यह प्रभ्रा समालो। यह उसक्य मरत समालो should be on the result men तो यह च्छेड़े खानी करते हैं दिल्ली सरकार भी सर्कार्वी और यह उत्तर-प्रदेश सरकार भी करें करें दों च्छेड़े करने अपने बॉड्र है जाते लो कि अपना घर खेत का काम भी करते रोप जो मोर्चे है उसमें भी अपना ध्यान रखो कि सयुक्त मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निंगा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिस करते हैं कभी यह एलिगिशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहें यह करा जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोड़र खोले गए और संयुक्त मोर्चा तहे करागा बोड़र खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पे भी वहाँ पे उसकी कुटाई की मसीन लेका जाएंगे वहीं कुट के दिल्दी के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती है बहुत बढ़ रिकाटए इसट चाकी लगा के बाजरे काटटा मकी काटटा ग्यहुं काटटा उसी मोलक के बाहर चाकी लगा कर वहाई टेक्टरूम्हन जाय के और वहां बिच जाए नहां कहीं पेज्व लग्या बाजार देस का औरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगाके किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहाँ पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देखने दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो जदे आने के अभी जोड़ रत दी जब आएंगे संयुक्त मोर्चा अगर कहगा हम टेक्टरों के साथ माएंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिल्ली में वेट्च गा, हम तो सेयुख्तमौर्च से ये कह रहे हैं कि कर लो फैसला, लेकिन जो भी सेयुख्तमौर्च का फैसला होगा हम उसकו मनेंगे, और हम आज ना वहाँ पर प्रदेशत सद्यक्स हैं ना वहाँ पर आज हम रहेंगे आज वहाहँ पर बॉडर पर रहेगी जंता हमें हम आज आज राथ Kiand GRA नेगर कल दिन मनी रहेंगे यह जंता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ा खानी करोगे तो यह जंता गाहों की तैयार बठी है अर अपना समालो वही बोड़रू को इनको आण कहें आमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह छेड़ खाननी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है बारस सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दो morsy e and i goes करें अपने बॉर्डर को समालो कि मुआ पर आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पर भी अपना ध्यान रखो सयुक्त मुर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं उनिगा रखो बॉर्ड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोडर खोलने की बात करते हैं कभी जेसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगिसं लगाते हैं । आज इमके वहां का बॉडर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चढ़ाा के दिखाते रहेंगे कि बॉड़र खोले बिखानरहे हैं यह कर जा रहा है कि हम ने यह कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोडर खुलेगे अर्स्यूक तुमोर्चा तहे करागा बोडर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे की वही कुटके दिल्ली के लोग को तो बिल्कुल ताजा दान मिलना चाहिए आठा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछods लग जाती है बहुत बढ़िया टेकनोलोजी आज कल तो वहीं आठा बिल्कुल ताजा पीस छागा उन लोग को भी मोल के बाहर भीकागा जो बड़े- बाजरे काटा एक सुना चाकी लगाके बाजरे काटा मखी काटा ग्यहू काटा उसी मौल के बाहर चाकी लगाकर वहाई टेक्टरों में समान जाके और वहाँ बेच चागी नहीं कहीं पर भी बेच लो तो खुल गया बाजार देश का औरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगाके किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया अब 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहाँ पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देखने दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो कि जड़े आने की अभी जोड़ रत दीए हैं जब आएंगे संधिंकु मोर्चु अगर कहे का हम ट्यक्टरों के साथ हमाईएगे अपनी फसले लेका आएँगे और दिल्ली में बैच्छे का ऐम तो सेयुक्तुमरचे से चीक कर लो फैसला लेकर जो भी सेयुक्तुमरचे का फैसला होगा हम उसको नएंगी और हम आज ना वाँ पर पर्देशतक सेख ना वाँ पर आज हम रहेंगे आज वाँ पर border परे रहेगी जंता चैनीत अब देखें आपको कोई चुटा अब वहां पर पहले बोत करते थे कि हम आज रहीं नहीं दो दो घूंगे और कल दिन मनी रहेंगे यह जंता रहें कि वहां पर जो कहते थे निए नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ा खानी करोगे तो यह जंता गाहों की तैयार बट्टी है कि अरपना समालो वही बोडरों को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में कि यह चेड़ खानी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है बारा सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्हों चेड़ खानी करें अपने बोडरों को समालो मुहाँ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सयुक तुमोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगहा रखो बोर्ड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोर्डर खोलने की बात करते हैं कभी जेसी भी बड़ी-बड़ी मसिल्हन लगा के दिखाने की कोसिश करते हैं कभी ये Allegagement लगाते हैं आज रोंने के वहां का बोर्डर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बढ़ा चढ़ाका दिखते रहेंगे कि बोर्डर खुर ले जा रहे ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा कि बोर्डर खुर ले गए और संयुक्त मोर्चा तेह करागा बोर्डर खुर लेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे आपड़े जाती है बहती है कि त्यक्नोलोजी आज अपहीं आठा पीस कर जा गा है उनँछों को भी मोल के बाहर भी का गागा जो बड़े बड़े उसी मोल के बहर चाकि लगा Poke टेक्टरों को समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगाके किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगे आप ग्यारा महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाएंगे हम आज सुबह से बोले इनिन को देखने दो एक कर क्या रहें अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो को जदने आने के अभी जोड़ाथ दी जब आएंगे सेयुक्तमॉर्चागर कहेगा हम टैक्ट्रह के साथ हम वाएंगे अपनी फसले ले का आएंगे और दिल्ली में बेच्छे का हम तो सही उक्तुमोर्चे से यह कह रहेंगे कर लो फैसला लेकिन जो भी सही उक्तुमोर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वहां पर प्रदे सद्ध्स हैं, ना वहां पर आज हम रहेंगे, आज वहां पर बोडर पर रहेगी जंता, आप देखेंगे आपको कोन छुटाएगा वहां पर, पहले बोट करते थे के जी, हमें हम आज यहीं नहीं मैं, आज पूरा दिन नहीं, आज रात कुन रहने गर कल दिन में नहीं रहेंगे, यह जंता रहेगी वहां पर, जो कहते थे हैं जी, है नहीं कोई खाली होगे, जी, कोई खाली में तुम छेड़ खानी करोगे, तो यह जंता गाउं की तयार बठी है, और अपना समालों वहीं बोडर को इनको आणके, हमें भी बहुत का जाम है, पूरे देश भडर में, यह चेड़ खानी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है, 12 सरकार भी और या उत्तरपर देश सरकार भी करे, दुद्धनों चेड़ खानी करें, अपने बोर्ड रुकु समालों, लुग मूहाँ पे आते जाते रों अपना घर खेत का काम भी करते रहो और जो मोर्चे हैं उस पर भी अपना ध्यान रखो सहीउक्त मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निगा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे हैं यह करा जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोडर खुलेगे अस्रियुक तुमोर्चा तहे करागा बोडर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री नहीं कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पि कर दिख सैक्डर काई उन लों को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बडे मोलें जहां पर बाज़रे काटा पहला इस चाकी लगा के बाज़रे काटा मखी काट जयों काटा उसी मोल के बाहर छाकिः लगा और वहां टेक्टरों में समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का एरे क्यों देश की जंता का बेवकूप पना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगाके किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिन्दे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एकर क्या रहे है अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो अब जढ़ आने कि अभी जोड़ रत ली जब आएंगे संयुक्त मुर्चा कर कहे गा हम टेक्टरों के साथ माएंगे अपणी फसले लेका आएंगे और दिलि में गेऊंय। उसको मानने और हम आज न वाह सद्गस है ना वहां पर हम रहेंगे आज मौ पर वौडर पर रहेंगी चंटा पले बहुत करते पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली नहीं तुम छेड़े खाननी करोगे तो यह जंता गाउं की तैयार बट्थी है कि अरबना समालो वही बोडरों को इनको अरण के हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में कि यह चेड़ खाननी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है बारा सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दोन्हों चेड़ खाननी करें अपने बोडरों को समालो महाँ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उसमे भी अपना ध्यान रखो सयुक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निगहा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जेसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगिसन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे ये करा जा रहा हमने ये कहा कि सहिक्त मॉर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोड़र खोले गए अर्शियुक्त मॉर्चा तहे करागा बोड़र खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री नहीं कहा अपनी फसले मंड़ी के बाहर कहीं पर भी वहाँ पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़ी हाट टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिलुकुल ताजा पीस का जाएगा उन लोग को भी मौल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मौल है जहां पर बाजरे काट्टा चाकी लगा के बाजरे काट्टा मकी काट्टा ग् कि अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिन्दे हो गया कि आज भी अमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाएं कि हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहें कि अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो को जादे आने के अबी जोड़ रखनी कि जब आएंगे संयुक्त िमोर्चागर कहका हम टेक्टफ के साथ aleyजे अपनी फसले लेका आएंगे और दिल्ली में बेच्छे का हम तो सही उक्तुमर्चे से ये कह रहेंगे कर लो फैसला लेकिन जो भी सही उक्तुमर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वहाँ पर प्रदेशत देख्स है ना वहाँ पर आज हम रहेंगे आज वहाँ पर बोडर पर रहेगी जनता अब देखेंगे आपको कौन छुटाएगा वहाँ पहले बोट करते थे के जी हमें हम आज हैं नहीं मैं आज पूरा दिन नहीं रहें आज रात कुन न लेनेगर कल दिन मनी रहेंगे यह जंता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली नहीं तुम छेड़े खानी करोगे तो यह जंता गाउं की तयार बठी है है अपना समालो ही बोड़न को इनको अखें अमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह छेड़खानी करते हैं अपने अपने वोड़े को करते घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उसमें भी अपना ध्यान रखो कि स्यूक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निंगा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज इनों ने कि वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बढ़ा चड़ा के दिखाते रहें गे कि बोड़र खोले जा रहे हैं यह कर जा रहा हमने यह कहा कि पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान है जिनकी फसले नहीं कहीं बिखरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहाँ पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कुट के दिली के लोग को बिल्वकुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती है बहुत बढ़ी हाँ टेकनोलोजी आजकल तो महीं आटा बिल्वकुल ताजा पीस कर जागा उन लोग को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े- तो वड़े मौल है जहां पर बाजरे काटए विच लगा के बाजरे काटटा मकीकाट्टा ग्याहूं काट्टा उसी मौल के बाहर चाकी लगा ग्यार वहीं है टेक्ट्रों में समान जाकर और हुआ भी जाकिने कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का कि अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो कि वो टाइम आगया आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो कि जदे आने के अभी जोड रती बेगे अब ऱ गहें कर लो भैसला है कि जोबी स्यूक्त मोत कर फ्यसला होगा हम उसको मानें और हमों आज ना वहाँ परदे सद्द्दैक्स है नावाँ पास हम रहेंगे आज वहां पर बॉर्डर पर रहेगी जंता अब देखेंगे को को चुटाएगा वहां पहले बहुत करते थे कि अम हम आज यहीं नहीं महीं आज पूरा दिन ने रहें आज रात कु ने नहीं अगर कल दिन मनी रहेंगे यह जंता रहेगी वहां पर जो कहते थे जी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ा खानी करोगे तो यह जंता गाहों की तैयार बट्टी है और अपना समालो वही बोड्रों को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह छेड़ खानी करते हैं दिल्ली सरकार भी करते हैं बारस सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्नु छेड़ खानी करें अपने बोड्रों को समालो मुआ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सहीज़क्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगहा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जेसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिस करते हैं कभी ये एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे हैं ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोड़र खोलेगे अर्शियुक्त मोर्चा तेह करागा बोड़र खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहाँ पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्ट चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिलुकुल ताजा पीस का जागा उन लोग को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पर बाजरे काट्टा एक सुना चाकी लगा के बाज लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप अरे बात्चीत नहीं करेंगे लोग उपे एलिगेशन लगाके किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो कि वो टाइम आगया आ 11 महिंदे हो गया है कि आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाएं कि हम आज सुबह से बोले इनीन को देख रहें कि अपनी बॉर्ट रुपे भाई निगा रखो कि अजयां श्क भी जोड़त कि जब आएंगे समयुक्त मोयर्चा कर कहगा हम टैक्टरों के साथ माएंगे अपनी फसले लेका आएंगे को अ कऊप को दिल्ली में बेच्ट्र Compared 1 2 जो भीस निप मोज़के का फैसला होगा हम उसको माननेगे और और हम आज ना वहाँ पर प्रदेश सद्दक्स हैं ना वहाँ पर आज हम रहेंगे आज वहाँ पर बोडर पर रहेगी जंता आप देखेंगे आपको कौन छुटाएगा वहां पर पहले बोत करते थे के जी हमें हम आज है नहीं मैं आज पूरा दिन नि रहें आज रात कुद रहने गर कल दिन में रहेंगे यह जनता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ खानी करोगे तो यह जनता गाउं की तयार बठी है ओर भना समालो बहila डूदर रूकों इनको आणगए आवमें भी बहुत कामें पूरे देश भर में यह च्छेड़ खाननी करते हैं दिल्ली सरकार सरकार भी करते हैं कि जो मोर्चे हैं उस पर भी अपना ध्यान रखो कि स्यूक्त मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्दे लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज यह रोने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा कर दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे हैं यह करा जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोड़र खोलेगे अज संयुक्त मोर्चा तेह करागा बोड़र खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री नहीं कहां अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिलुकुल ताजा पीस का जाएगा उन लोग को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पर बाजरे काट्टा एक सुना चाकी लगा के बाजरे काट्टा मकी काट्टा ग्यहूं काट्टा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहाई टेक्टरों को समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 मेहिंदे हो गया आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाएंगे हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एकर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ट रुपे भई निगा राखो है जड़े आने के अभी जोड़त भी जब आएंगे संय्यक्त-मचा अगर कहएंगा हम टेक्ट्रों के साथ ओंड़ आए और बेट्ली में बिच्छे गया आज और आज दो संयक्तमोर्चे से क давайте 135 फैसला लेकिन जो भी संयक्त मर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वहां पे पर्देशाद्यक्स है ना वहां पाज हम रहेंगे आज वहां पर बोड़र परहेंगे जनता अब देखेंगे आपको कौण छुटाएगा वहां पर पहले बोट करते थे जी आम अज आई नहीं नहीं आज पुरा दिन नी रहें गर कल दिन मनी रहेंगे ये जनता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ा खालनी करोगे तो यह जनता गाहों की तैयार बठी है अर अपना समालो वहीं बोडर सरकार को इनको आणक है आम भी बहुत काम है पूरे देशच भर में यह छेड़ खालनी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है बार्श सरकार भी और यह उत्तरपरदेश सरकार भी करें दुनन्त क्षेड़कान नीं करें अपने बॉर्डर को समालो कि महां पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उसमें भी अपना ध्यान रखो कि सहीगत मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निंगहा रखो बॉर्ड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोटर खोलने की बात करते हैं कभी जेसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिस करते हैं कभी ये एलिगिसन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोटर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोटर खोले जा रहे हैं ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोटर खोलेगे अज संयुक्त मोर्चा तहे करागा बोटर खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेकनोलोजी आज कल तो वहीं आटा बिलुकुल ताजा पीसका जागा उन लोग को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पर बाजरे काट्टा ए और वहां बेचेगे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप अरे बात्चीत नहीं करेंगे लोग उपर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो कि वो टाइम आगे आप 11 महिंदे हो गया है कि आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए है हम आज सुबह से बोले इनिन को देखने दो एकर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो जड़े आने के अभी जोड़त दी जब आएंगे संयुक्त मोर्च अगर कहगा हम टेक्टरों के साथ माएंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिल्ली में बेच्छे का हम तो सेयुक्तुमोर्चे से ये कह रहेंगे कर लो फैसला लेकिन जो भी सेयुक्तुमोर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वहाँ पर प्रदेशत देख्स है ना वहाँ पर आज हम रहेंगे आज वहाँ पर बोर्डर पर रहेगी जंता आप देखेंगे आपको कौन छुटाएगा वहाँ पहले बोत करते थे के जी हमें हम आज है नहीं नहीं आज पूरा दिन नहीं आज रात कुन नहीं नेगर कल दिन मनी रहेंगे ये जनता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली नहीं तुम छेड़ा खानी करोगे तो यह जनता गाउं की तयार बठी है और अपना समालो वही बोडरू को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में ये छेड़ खानी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है बारस सरकार भी और ये उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्नु छेड़ खानी करें अपने बोडरू को समालो महाँ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सहयुक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निगहा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्ने लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा कर दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे ये कर जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मॉर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा कि बोड़र खोले गे अर्सियुक तुमोर चाते हैं करागा बोडर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी कि वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे महीं कूट के दिल्ली के लोगों तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिलुकुल ताजा पी यहूं काट्टा उसी मोलक के बाहर चाकी लगा कर वहीं टेक्टरों में समान जाके और वहां बेच जाएगे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोग उपर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो कि वो टाइम आगे आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो क्हांने की जोड़ती हिए जब आएंगे संयुक्त मौर्चा गर कहे का हम टेक्टर के साह्ति माहिंगे अपनी फसले लेका ही कि और दिल्ली में बिछे था हम तो स्युक्त मौर्चे से कह रहें कि कर लो फैषला लेकिर जो भी स्यूक्त मॉर्चे का फैसला होगा हम उसको तो आप लोटर पर रहेगे जंता अब देख्णेंगे आपको कौन छुटाएगा वहाँ पेले बोट करते थे जी हमें हम आज हीं नहीं आज पूरा दिन नहीं रहे में आज रात कुंधं करेंगे गर कल दिन मन रहेंगे यह जंता रहेगी वहां पर जो कहते थे सिर्ली है नही आमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में है और यह चेटेखारनिनी करते हैं दिल्ली सरकार भी कारती है 12 सरकार भी अर यह उत्तरपरदेश सरकार भी गरे 2 पहानी नहीं करें अपने बॉज़र को समालो माँ पर आते जाते रोओ अपना घर खेता कांप भी करते रो और जो मोर्चे हैं उसमें भी अपना ध्यान रखो कि स्थायुक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निगा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिल्ने लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह कि एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा करते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे हैं यह कर जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मॉर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोडर खुलेगे अर्षियुक्त मोर्चा तेह करेगा बोडर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री नहीं कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़ी हाठ टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिलुकुल ताजा पीस का जाएगा उन लोग को भी मौल के बाहर भी का जो बड़े-बड़े मौल है जहां पर बाजरे काट्टा चाकी लगा के बाजरे काट्टा मकी काट्टा ग्याहूं काट् टेक्टरों में समाल जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोग उपर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगे आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो जड़े आने के अभी जोट रखनी जब आएंगे संयुक्तमर्चागर कहेगा हम टेक्टरों के साथ माएंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिली में वेक्ष है आप तो स्यूक्तुमोर्चे से ये कह रहेंगे कर लो फैसला लेकिन जो भी स्यूक्तंुमोर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वहाँ पर प्रदेशत्यक्स है ना वहाँ पर आज हम रहेंगे आज वहाँ पर बोडर पर रहेगी जंता अब देखेंगे आपको कौन छुटाएगा वहाँ पहले बोट करते थे के जी हमें हम आज हैं नहीं मैं आज पूरा दिन नहीं रहें आज रात कुन नही करोगे तो यह जंता गाओं की तयार बट्टी है अरबना समालो वहीं बोडर को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में हें यह चेड़ करते हैं दिली सरकार भी करती है 12 सरकार भी और यह सरकार भी करें महां पर आते-जाते राओ अपना घर केथ का काम भी करते रहूं तो ओन दिखने हैं इसमें अपना ध्यान रखो स्यूक्त मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगहा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज यदोंने के वहां का बोडर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चढ़ा के दिखते रहेंगे के बोडर खोले जा रहे यह कर जा रहा हमने ये कहा के संहयुक्त म॒र्चे को हम बताएंगे कि कहा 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 के बॉडर native कुलेगे और संहयुक्त मौचा तहे करेगा बॉडर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिन की फसले नहीं कहीं बिखरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहाँ पर उसकी कुटाई की मसीन लेखा जाएंगे वहीं कुट के दिली के लोगों तो बिल्लकुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पीछे लग जाती है बहुत बढ़िया टेकनोलोजी आज कल तो वहीं आटा बिल्लकुल ताजा पीस कर जागा उन लोगों भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े- बड़े मोल ने जहां पर बजले का अखाषर के चाकी लगा कि बाजले काटा मखी काट फार ज९हूंau का तो कि क्यों कि देष की जंता का ब हवकू बणा रे जाए मैं धाट चीत नहीं करेंगे हरे हैं को दोगूपे एलिगेशन लगाके किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहाँ पर जाएंगे हम आज सुबह से बोले इनिन को देखने दो एकर क्या रहे हैं अपनी बोर्ड रुपे भई निगा रखो जडे आने की अभी जोर रत दीँ जब आएंगे संयुक्त त मॊर्चा अगर कह़ा हम ट्यक्क्टव के साथ माएंगे अपनी फसले लूर्प और दिल्ली में क्या वा सिवाइब कर लो फैसला लेकिन जो भी पैसला होगा हम उसको मन लेंगे कि और आज ना महापे पर्दे सद्धिक्स हैं ना महाप ऑज हम रहेंगे आज वहापे बोर्डर पर रहेगी जंता अब देखंगे आपको कौन छुटाएगा वहां पर पहले बोत करते थे के जी हमें हम आज यहीं नहीं मैं आज पूरा दिन नहीं रहें आज रात कुद्ध रहें नेगर कल दिन मनी रहेंगे यह जनता रहेगी वहां पर जो कहते थे जिए नहीं कोई खाली होगे कोई खाली में तुम छेड़ खानी करोगे तो यह जनता गाओं की तैयार बठी है अरबना समालो वहीं बोडरों को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह चेड़ खानी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है 12 सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भ कि अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उसमें भी अपना ध्यान रखो कि सयुक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निगहा रखो बोड़ा रहा है और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्ने लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे यह कर जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मॉर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोर्डर खुलेगे अर्स्रियुक तो मोर्चा तहे करागा बोर्डर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे ल लोगो को भी मौलग्के बाहर भी का गंडा यहां पर बाजरे का अवोcast की लएज लगा के बाजरे काटा मकी काटा ज्यों काटा उसी मोलक्के बाहर उससे मक्की लगा गर ओन्वाहीं कर तक्क्क पर समान जायंके और वह नृतीजगे कहींन वहीं विर भात यहार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगे आप 11 महिन्दे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहाँ पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देखने दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो कि ज़दे आने के अभिजोड़ रती जब आएंगे सैयुक्त अगर केहगा हम टेक्रूं के साथ माइंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिल्ली में बेच्छे का रहे हैं कर लो फैसला लेकिन जोभी जईओक्तिमर्चे का फैसला होगा मम उसको मानेंगे और हम आज नावा पे पर्धेसदेक्स है ना वहा पे आज हम रहेंगे आज वहाँ पर बोडर पे रहेगी जिंता अब देखेंगे आपको कोन फुटा आएका वहां पहुत पर बोत करते थेց के जी अमें हम आज हैं नहीं नहीं आज पूरा दिन नी रहें आज रात कुपन रहें ने गर कल दिन वनी रहें गे ये जन्ता रहेंगे वहां पर जो कहते थे थे जी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली नहीं तुम छेड़ खाननी करोगे तो यह जंता गाउं की तैयार बट्टी है है अर अपना समालो वही बोडरों को इनको आणगे है हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह चेड़ खाननी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है बारा सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्हों चेड़ खाननी करें अपने बोडरों को समालो महाँ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सहीउक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निगहा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्ने लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा कि बोड़र खोले गे अर्सियुक तुमोर चाहते हैं करागा बोडर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान है जिनकी फसले नहीं कहीं बिखरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंतरी ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहाँ पर उसकी कुटाई की मसीन लेका जाएंगे वहीं कुट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती है बहुत बढ़िया टेकनोलोजी आज कि तो वहीं आट्टा भी लुकुल ताजा पीस का जाएगा। उन लोग को भी मोल के बाहर भी कागा। जो बड़े-बड़े मोल है जहां पर बाजरे का ट्टा एक सुना। चाकी लगा के बाजरे का ट्टा मकी का ट्टा ग्यौं का ट्टा। उसी मोलक के बाहर चाकी लगा कर वहाई टेक्टरों में समान जाके और वहाँ बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लो तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिंदे हो गया आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाएंगे हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो जदे आने के अभी जोड़ रतती जब आएंगे संयुक्त मर्चचा कर कहगा हम टेक्ट्रू के साथ माएंगे अपनी फसले लेकर आएंगे और दिल्ली में बेच्चे का हम तो स्युक्त मर्चे से यह एक कर लो फैसला लेकिन जो भी सो पीसला होगा हम उसको मानेंगे और हम आज ना वहाँ पे परदेशाद्यक्स है ना वहाँ पर आज हम रहेंगे आज वहाँ पर बोर्डर पर रहेगी जंता अब देखेंगे आपको कौन छुटाएगा वहाँ पहले बोत करते थे के जी हमें हम आज हैं नहीं मैं आज पूरा दिन नी रहें आज रात कुन ने पर देखेंगे यह जंता रहेगी वहाँ पर जो कहते थे नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ा खानी करोगे तो यह जंता गाओं की तयार बठी है अरब ना समालों वहीं बोडरों को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम हैं पूरे देश भर में यह चे उन्हों छेड़ खानी करें अपने बोडरों को समालों कि महाँ पर आते जाते रों कि अपना घर खेत का काम भी करते रों जो मोर्चे हैं उस पर भी अपना ध्यान रखो सयुक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं उन्हा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्ने लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगेशन लगाते हैं आज ये रोने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा कर दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे हैं ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोड़र खोलेगे अर्शियुक्त मोर्चा तेह करागा बोड़र खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं बिखरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री नहीं कहा अपनी फसले मंड़ी के बाहर कहीं पर वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे कुट के दिल्ली के लोगों तो बिल्गुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पीछे लग जाती है बहुत बढ़िया टेक्नोलोगी आज कल तो तो वहीं आठ़ा बिल्गुल ताजा पीज का जागा उननों को भी मोल के बाहर भी का गा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पर बाजरे काट एक सुझा चाकी लगा के बाजरे काटा मखी काटा ग्याऊू काटा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहाई टेक्टरों के समान तो खुल गया बाजार देश का एरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोग उपे एलिगेशन लगाके किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 मे पर जाएंगे हम आज सुबह से बोले इनीन को देख रहें दो एकर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ट रुपे भई निगा राखो कि जदे आने के अभी जोड़त दी जब आएंगे संयुक्त मोर्चागर कहगा हम टेक्ट्रू के साथ माएंगे अपनी फसले लेका आएंगे कि और हम आज ना वहाँ पर प्रदेस अद्यक्स हैं ना मौप आज हम रहेंगे आज वहाँ पर बोडर पर रहेगी जनता है आप देखें को कौन छुटाएगा वहाँ पहले बौत करते थे अ भी हमें हम आज यही नहीं मैं आज पूरा दिन नहीं आज रात कुले नहीं अगर कल दिन में नहीं रहेंगे यह जंता रहेगी वहां पर जो कहते थे नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ खालनी करोगे तो यह जंता गाउं की तैयार बठी है अरहilee बहुत काम ही पूरे देश भर वैं यह छेड़ खान नी करते हैं दिल्ली सरकार भी करते है यह उत्तर परदीश सरकार 142 शेड़ खा नी करें अपने बॉर्डर को समालो महाँ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उसमें भी अपना ध्यान रखो सयुक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगा रखो बॉर्ड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी पॉर्डर खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज उनकी वहां का बॉर्डर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बखुत बड़ा चड़ा के दिखते रहेंगे कि बोडर खोले जाँ हें यह कर जा रहा हमने यह कहा के सहयुक्त मुर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोर्डर खुलेगे अर्स्यूक तुमोर्चा तहे करागा बोर्डर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री नहीं कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे बढ़ी हाट टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आटा बिलुकुल ताजा पीस के जाएगा उन लोगों को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पर बाजरे काट्टे एक सुटा चाकी लगा के बाजरे काट्टा मकी काट्टा ग्यहूं काट्टा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहीं टेक्टरों में समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो कि वो टाइम आगे आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो कि जदे आने की अभी जोदा थे गर बदी जब आएंगे संयुक्त मोईर्चा कर कहेगा हम टैक्ट्रों के साथ माइएगो अपनी फस्ले लेकर आएगे और दिल्नी में बेख्षेगा अंत्टों से यह का रहे आए यहों जो भी सियुक्त मुर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वहाँ पर पर्दे सद्दक्स है ना वहाँ पर आज हम रहेंगे आज वहाँ पर बोडर पर रहेगी जंता अब देखेंगे आपको कौन छुटाएगा वहाँ पर पहले बोट करते थे के जी हमें हम आज हैं नहीं मैं आज पूरा दिन नहीं रहें आज रात कुन नहीं नहीं अगर कल दिन मनी रहेंगे ये जंता रहेगी वहाँ पर जो कहते थे नहीं जी हैं नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ खाननी करोगे तो यह जंता गाहों की तैयार बट्थी है कि अरब ना समालो वहीं बोडर को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में कि यह चीड़े खानी करते हैं दिली सरकार भी करती है वार सब्कार भी और या उत्तरप्रदेश सरकार भी करे दोन्यों चीड़े कहानी करें अपने बोडर को समालो कि महां पर आते जाते रो अपना घरखेत का काम करते रो उस सभेत फियां रखो स्यूक्त मौर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगार रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिल्ने लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह कि एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे हैं यह करा जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोडर खुले गए अर्स्रियुक्त मोर्चा तेह करागा बोडर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री नहीं कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिलुकुल ताजा पीस का जाएगा उन लोग को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पर बाजरे काट्टा चाकी लगा के बाजरे काट्टा मकी काट्टा ग्यहूं काट्ट उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहीं टेक्ट्रों में समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेचलो तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यूं देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 मेहिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाएंगे हम आज सुबह से बोले इनिन को देखने दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बोर्ड रुपे भई निगा रखो कि जद ओनें गया भी जोड़त निए जब आएंगे संवक्त मौर्च अगर कहगा हम टैक्टरों के साथ माइंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिली में बेचे यहां तो सेयुकवर्चे से कह रहे ibih कर क्षा की जोभी स्वयुक्तुमूर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वहां पर पर परते सक्ष है ना वहां पे आज हम रहेंगे आज वहां पे बोर्टर पे रहेगी जनता अब देखेंगे आपको कोण छुटाएगा वहां पे पहले बोत करते थे क他說 हम हम आज हैं ही नहीं मैं आज पूरा दिन दिन रहे हैं आज रात कुन दिन रहें получится कर दिन मनी रहेंगे यह जंता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ा खानी करोगे तो यह जंता गाहों की तैयार बठी है और अपना समालो वही बोड्रू को इनको अरंगे है हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह चेड़ खानी करते हैं दिल्ली सरकार भी करते हैं बारत सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दोन्नों छेड़ खाननी करें अपने बॉर्डर को समालो कि महां पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उसमें भी अपना ध्यान रखो सयुक्त मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगहा रखो बोर्ड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोर्डर खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्ने लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगिसन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोर्डर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोर्डर खोले जा रहे हैं ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोर्डर खोले गए अज संयुक्त मोर्चा तहे करागा बोर्डर खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री नहीं कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहाँ पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिलुकुल ताजा पीस का जाएगा उन लोग को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पर बाजरे काट्टा एक सुना चाकी लगा के बाजरे काट्टा मकी काट्टा ग्यहूं काट्टा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहीं टेक्टरों में समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यूं देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिंदे हो गया आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाएंगे हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एकर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो जद्ध आने के अभी जड़त दिन कि जब आएंगे सन्यूक्त मूर्चे कर कैगा हम तकरों के साथ हम आएंगे अपनी फसले में यह ऑएंगे को पो दिल्ली में बेच्चच का हम तो सन्यूक्त मूर्चे सो जह कहें kilow कर लो भज़ा हम उसको मनेंगे और हम आज ना वहां पे परदेश सद्यक्स है ना वहां पर आज हम रहेंगे आज वहां पर भॉडरर पे रहेगी coming अब देखें आपको कोन चूटा आए meg up बहुत करते थे कि अधि आ और पूरा दिन निहीं गर कल दिन मनी रहेंगे यह जन्था रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ खालनी करोगे तो यह जंता गाउं की तयार बट्टी है कि अरपना समालो वही बोडरों को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह चेड़ खालनी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है बारस सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्हों चेड़ खालनी करें अपने बोडरों को समालो मुआ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सहीज़क्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगहा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जेसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्ने लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे हैं ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोड़र खोले गए और संयुक्त मोर्चा तेह करागा बोड़र खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं बिखरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे दिल्ली लोग बहून कब तैजा दान मिलना चाहिए अट्ता चक कि जाएंगे टेक्टर के पिछे लग के पिछेले जाती है बहुत बढ़ी हाँ टेकनोलोजी नहीं आट्ता तजाबिछनन पीष्कडागा उनोग को भी मॉल के बाहर भीखागा जो बड़े बड़े मॉलं है जहां पर बाजरे काटा एक सुझा चाकी लगा के बाजरे काटा मखी काटा ग्यहूं काटा उसी मौलक के बाहर चाकी लगा कर वहाई टैक्टरों में समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगे आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देखने दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो हैं ज्याद आने के हैं भी जोड़ात दि जब आएंगे सेयुक्त मोर्च अकर कहए गा हम टाक्टरों के साथ महाएंगे अपनी फसले लेको और दिल्ली में भीर को संहुक्तुमॉर्चे से कह रहें कि कर लो पैसला लेकिन जो भी सित्युकॉत मॉर्चे का फैसला होगा हम उसको मांनेगे और अज ना वहां पर पड़ेसाध्यक्स है ना वहां पर आज हम रहेंगे आज वहां पर बोडar पर रहेंगे जंता अब कि आपको कौन छुटा आएग गर कल दिन मनी रहेंगे ये जनता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ा खानी करोगे तो यह जनता गाउं की तयार बठी है और अपना समालो वही बोडरों को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में ये छेड़ खानी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है बारस सरकार भी और ये उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्नु छेड़ खानी करें अपने बोडरों को समालो महाँ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सयुक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निगहा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जेसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्ने लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा कर दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे हैं ये कर जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा कि बोड़र खोले गए अर्सियुक तुमोर चाहते हैं करागा बोडर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे महीं कूट के दिल्ली के लोगों तो बिल्कुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेकनोलोजी आज कल तो वहीं आटा बिल्कुल ताजा पीसका जागा उ तो बड़े-बड़े मॉल है जहां पर बाजरे काटता एक सो चाकी लगा के बाजरे काटा मुकी काटता गयों काटा उसलेड के बाहर चाकी लगा घर कर वह समान जाके और वहां बेचेगे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगाके किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगे आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एकर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो सब्सक्राइब में हो जादे आने के अभी जोड़ा है जब आएंगे संयुक्त मोर्चागर कहगा हम ट्रुक के साथ हम आएंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिल्ली में बेच्छे का हम तो सही उक्तुमर्चे से ये कह रहें कि कर लो फैसला लेकिन जो भी सही उक्तुमर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज, ना वहाँ पे पड़ी सस्थ है ना मुहाँ पे आज हम रहेंगे आज वहाँ पे बोडर पे रहेगी जनता अब देखेंगे आपको कौ cruelty एगा वहां पे पहले बोट करते थे के जि हमें हम आज हैं नहीं मैं आज पूरा दिन नहीं रहें आज रात कुने रहने गर कल दिन मनी रहेंगे ये जनता रहेगी वहाँ पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली नहीं तुम छेड़ खान नहीं करोगे तो ये जनता गाहों की तयार बटी है और अपना समालो वही बोडर को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में ये छेड़ खाननी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है 12 सरकार भी और ये उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्नु छेड़ खाननी करें अपने बोडर को समालो महाँ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सहीक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निगहा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी पोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगेसन लगाते हैं आज इनों ने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा करते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मॉर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोड़र खोले गे अर्सियुक तुमोर्चा तहे करागा बोडर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान है जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पे भी देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहाँ पर उसकी कुटाई की मसीन लेखा जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिल्लकुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती है बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आटा बिल्लकुल ताजा पीस के जाएगा उन लोग को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पर बाजरे काट्टा एक सुटा चाकी लगा के बाजरे काट्टा मकी काट्टा ग्यहूं काट्टा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहाई टेक्टरों में समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लो तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाए छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहाँ पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देखने दो एकर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो हैं जद्र आने की अभी जोड रत गी में जब आएंगे संजयक्तम और चाहएगा हम टेक्टरू के साथ हुआ उसको मान्हें और हमाज नमापए परदे सद्दक्स है न वहाँ पर आज हम रहेंगे आज वहाँ पर बोरडर पर रहेंगी जनता इस आप देखिए आपको कोन छुटा आएगा में पहले बौत करते थे कि हम आज हैई नहीं मैं आज पूरा दिन नहीं नहीं ने आज रात कुन नहीं ने गर कल दिन मनि रहेंगे यह जनता रहेगी वहां पर जो कहते थे हैं नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ा खानी करोगे तो यह जनता गाउं की तैयार बठी है कि अरबना समालों वही बोडरों को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में कि यह चेड़ खानी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है बारा सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्नु चेड़ खानी करें अपने बोडरों को समालों मुहां पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सहीज़्ट मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटना करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्द्र लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा कर दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे हैं यह करा जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोड़र खोले गए और संयुक्त मोर्चा तहे करागा बोड़र खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं कि जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले मसीन लेकर जाएंगे महीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्ट जाता हैं अब फिल्लुकुल ताज़ां पीच का जाएगा उन्हों को भी मोल के बाहर भी का जो बड़े-बड़े मोल हैं जहां पर बाजर चाकी लगाकर बाजरे मखी क्या बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगे आप 11 महिन्दे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो से जदे आने के अभी जोड़त पर दे जब आएंगे स्यक्त मर्च अगर कहगा हम टैक्टरों के साथ माहेंगे अपनी फसले लेक। कश ऑर दिल्ली यार? युवा गिर्व पहसला है लेकिन जो भी से युक्त मर्चे का फैसल होगा इसम को माननेंगे और हम आज ना आप पूरा दिन नहीं मैं आज पूरा दिन नहीं आज रात कुझ नहीं रहेंगे यह जंता रहेंगेगी वहां पर जो कहते थे हैं नहीं कोई खाली हो पर नोगर तो यह जंता गाहों की तयार बटिए आपना समालो वही बोट्रू को इनुका अनके our subscribe ने को ये की चेड़ेखांनी करते हैं डिल्ली सरकार भी करती कि बारी सरकार भी और या उत्तर्प्रदेश सरकार भी करे दुम्ने क्सी चेड़ेखांनी अपने बोट्रू को समालो। है मρεί आथ जाते रहो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पर भी अपना ध्यान रखो स्यूक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निगा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ कि उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे यह करा जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोर्डर खुलेगे अर्श्यूक तुमोर्चा तेह करागा बोर्डर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री नहीं कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पि पर पिका जा गा उनलों को भी मौट के बहार पिका गा जो बड़े बड़े मौल है जहां पर बाजरे काटेक को I'm Chuck कि lucky लगाके बाजरे काट्ता मकी काट्ता ग्यहुं ऑसी मोटके बाहर चाकी लगाएगार वहाई टैक्टर रोत समान जा कर अरुहां बेच यह लगिन कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का एरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो कि जदे आने की अभी जोड़त लें जब आएंगे सेऊकर मूर्चागर कहे गा हम ट्रीक्ड नेकर मधा हेंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिल्ली में वीच्छे गा रहे में सेटा में से कर लो फैसला मेरा लेक欸 जोबी सुद मूर्चा का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वाह हूं भादर पर रहेगी जंता समय आपको कौन छुटा एगा पर बोट करते थे कि हम अज यह नहीं है आज पुरा दिन हे आज रात कुद रहे नहीं कर कुल दिन मनी रहेंगे यह जंता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ा खान नहीं करोगे तो यह जंता गाहों की तयार बट्थी है आर अपना समाळो वहीं बोड्रौ को इनको अरक है हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह छेड़ खाननी करते हैं दिल्ली सरकार भी करते हैं 12 सरकार भी और यह उत्तर प्रदूर्डैश सरकार भी करें कि दोन्नु छेड़ खाननी करें अपने बॉर्डर को समालो कि महां पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उसमें भी अपना ध्यान रखो सयुक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगहा रखो बॉर्ड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बॉर्डर खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगेशन लगाते हैं आज इनों ने के वहां का बोर्डर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोर्डर खोले जा रहे ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोडर खुले गए और सभी तुमोर्चा तहे करागा बोडर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री नहीं कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे पहीं कूट के दिल्ली के लोगको बिलुकूल ताजा दान मिलना चाहिए 8 चक्की जाएकि टेक्टर के पिछे लग जती हैं बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज थी आजकल तो वही आट्ठाव-बिलु चाकी लगा के बाजरे काटा मकी काटा ग्यहूं काटा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वह ही टेक्टरों में समान जाके और वहां बेचेगे नहीं कहीं पर भी बेच लो तो खुल गया बाजार देश का कि अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो कि वो टाइम आगया आप 11 मेहिंदे हो गया आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाएंगे हम आज सुबह से बोले इनिन को देखने दो एकर क्या रहे हैं अपनी बोर्ट रुपे भाई निगा रखो झाद है आने की हभी जोड़ हम रहर ही जब आएंगे सन्यूक्ति मोर्च अगर कहगा हम टेम प्तavat के साथ मांएंगे अपनी फसले लेका आएंगे और डिल्ली में बेडिक्षे का हम तो सहीयुकतीमोर्चे Mission से यह कह रहेगे कर लो फैसला लेकिर जो भी सेयुकतीमोर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वहां पर पर्देसर्डेस है ना वहां पर आज हम रहेंगे आज वहां पर जिंटा आपको कौ कुझी रहनेगर कल दिन मनी रहेंगे यह जंता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ा खानी करोगे तो यह जंता गाहों की तैयार बट्टी है और अपना समालो वही बोड्रू को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह छेड़ खानी करते हैं दिल्ली सरकार भी करते हैं बारस सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्नु छेड़ खानी करें अपने बोड्रू को समालो मुआ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सहीज़क्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगहा रखो बोर्ड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोर्डर खोलने की बात करते हैं कभी जेसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिस करते हैं कभी ये एलिगेसन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोर्डर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोर्डर खोले जा रहे हैं ये करा जा रहा हमने ये कहा कि सहीउक्त मौर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोर्डर खोलेगे अज सहीउक्त मौर्चा तहे करागा बोर्डर खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे वही कूट के दिल्ली के लोग तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़ी हाँ टेक्नोलोजी आज कल तो महीं आटा बिलुकुल ताजा पीसका जागा उन लोगों को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पे बाजरे काटा एक सुना चाकी लगा के बाजरे काटा मकी काटा ग्यहूं काटा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहां ही टेक्टरों में समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच देश लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया अब 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहाँ पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो जट आने कि अभी जोड़ात री जब आएंगे सज्णूक तमॉर्च अगर कहका हम ट्यक्टों के साथ माएंगे अपनी वसलए लेकर आएंगे और दिल्ली में वे Nelson कर लो फैसला लेकिन जो भी सही उखिवाइब परिदेश्ट दक्स है नहीं आज हम रहेंगे आज वहाँ पर बोडर पर रहेगी जंटा अब कर एक आपको कौन शुटाएंगा वहां पहले बहुत करते थे यह जनता रहेगी वहाँ पर जो कहते हैं हैं कोई कोई खाली निया तुम छंड खाननी करोगे तो यह जंता गाहों की तयार वठी है और अपना समालो वही बोडरू को इनको आणके हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में ये छेड़ खान्नी करते हैं दिल्ली सरकार भी करते हैं बारस सरकार भी और ये उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दोन्नों छेड़ खान्नी करें अपने बोडरू को समालो मुहाँ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सहयुक्त मोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निगहा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी पोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जेसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिस करते हैं कभी ये ऐलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा कर दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे हैं ये कर जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोड़र खोले गए अर्सियुक तुमोर्चा तहे करागा बोडर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी कि वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे महीं कुट के दिल्ली के लोगों तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिलुकुल ताजा पी यहूं काट्टा उसी मोलक के बाहर चाकी लगा कर वहीं टेक्टरों के समान जाके और वहां बेच जाएंगे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोग उपर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगे आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनीन को देख रहे दो एकर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो जदे आने के अभी जो रधी जब आएंगे संयुक्त वर्चागर कहगा हम के साथ एब हुआ। अपनी फसले आपको कौन चुटाएगा पर बहुत करते थे कि हाम हम आज पूरा दिन निरहें आज रात कुदी रहने गर कल दिन मनी रहेंगे यह जंता रहेंगे वहां पर जो कहते थे जी है नहीं कोई खली होगे जी कोई कर दिन तुम च्टाकाननी करोगे तो यह जंता गाओं की तैयार बठी है और अपना समालो वहीं बोर्ट रुख इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह छेड़खाननी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है 12 सरकार भी और या उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन रहें अपने बोर्डर को समालो बहुत पर आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पर भी अपना ध्यान रखो सहीयुक्त मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगार रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्द्र लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज यह रोने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे है यह करा जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहां कहां के बोड़र खोले गए अज संयुक्त मोर्चा तेह करागा बोड़र खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री नहीं कहां अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेख जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़ी हाट टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिलुकुल ताजा पीस का जाएगा उन लोग को भी मोल के बाहर भी कागा जो बड़े-बड़े मोल है जहां पर बाजरे काट्टा चाकी लगा के बाजरे काट्टा मकी काट्टा ग्यहू काट्टा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहीं टेक्टरों में समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिन्दे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाएंगे हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एकर क्या रहे हैं अपनी बोर्ड रुपे भाई निगा रखो जद आने के भी जोड़त दिख जब आएंगे सईब्दम और्च घर कहगा हम टेक्टर के साथ माएंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिल्ली में बेचे का हम तो संईब्दम और्चिस और रहे को कर लो फैसला नेकिन जो बी संईब्दमोर्च का का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वहां पे पर्देश्व सद्यक्स है ना वहाँ पर आज हम रहेंगे आज वहाँ पर बोर्डर पर रहेगी जंटा आप देखेंगे आपको कौन नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली नहीं तुम छेड़ खाननी करोगे तो यह जनता गाउं की तैयार बट्थी है कि अरपना समालो वही बोडरों को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में इसे चीड़ खाली करते हैं दिल्ली सरकार भी और उत्तर प्रदेश सरकार भी गरें दोंक चिल खानेे अपने बोडरों को समालो कि मया पे आते जाते रो कि अपना घर ख्येज का का मझे खांथे रोड चो मोर्चे हैं उस पर भी अपना ध्यान रखो स्यूक्त मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निगहा रखो बोर्ड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोर्डर खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगिसन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोर्डर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बढ़ा चड़ा के दिखते रहेंगे कि बॉर्डर खुले जा रहे ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा कि बॉर्डर खुले गए और संयुक्त मोर्चा तहे करागा बॉर्डर खुलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं बिखरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे महीं कुट के दिली के लोगों तो बिल्कुल ताजा दान मिलना चाहिए आठा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछ के जाएगा उन लोग को भी मौल के बाहर पिकागा जो बड़े बड़े मौल है जहां पे बाजरे काटेक्स कि चाकी लगा के बाजरे काट्ता ब्र सक्वां के बाजरे काट्ता, मकी काट्ता ग्यहूं करें बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर लगाके किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगे आप 11 महिन्दे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहाँ पर जाएंगे हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहें दो एकर क्या रहें अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो कि जदन आने की अभी जोड़ रती है जब आएंगे स्ध्यक्त मॉर्च गर कहगा हम टेक्टरों के साथ में आएँगे अपनी फसले लेकर आएँगे और दिल्ली में बेच्चे का हाँ, से यह कह रहेंगे कि कर लो फैसला,लेकिन जोबी सैंईयक्त मॉर्चे का का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम्म आज ना वहां पर प्रदेश यह जनता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली नहीं तुम छेड़ खाननी करोगे तो यह जनता गाहों की तयार बट्थी है कि अरबना समालों वही बोडरों को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में कि यह च्षेड़ खाननी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती हैं ओत्तरप्रदेश सरकार भी करें दोन्도ं च्ष्अ खाननी करें अपने बोडरों को समालो कि मppers आते जाते रों कि अपना घरखेत को काम भी करते रों कि मोर्चे शोंपे भी आ प्रदान रखो अब स्यूक्त मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए है उनिगा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्ने लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगेशन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा कर दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे है ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोड़र खोले गए और संयुक्त मोर्चा तहे करागा बोड़र खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहाँ पर उसकी कुटाई की मसीन लेख जाएंगे वहीं कुट के दिल्ली के लोग को तो बिल्लकुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पीछे लग जाती है बहुत बढ़िया टेकनोलोजी आज कल तो भोही आट्चा भीलूकुल ताजा पीजि कर जागा उन लोग मोल के बाहर भी का गा जो बड़े बड़े मोल रहांपे बाज़रे काटा एक संधूरा चाकी लगा के बाजरे काटा मकी काटा ग्यहू काटा उसी मोल के बाहर चाकी लगा कर वहाई टेक्टरों में समान जाके और वहाँ बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लो तो खुल गया बाजार देश का कि अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो कि वो टाइम आगया आप 11 मेहिंदे हो गया कि आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाएं कि हम आज सुबह से बोले इनिन को देखने दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ट रुपे भई निगा रखो कि जदे आने के अभी जोड़ रहत दी जब आएंगे संयुक्त मॉर्चा अगर कहगा हम टेक्टरों के साथ माएंगे अपनी फसले ले का आएंगे और दिल्ली में बेच्छे का हम तो सियुक्तुमॉर्चे से ये कह रहें कि कर लो फैसला लेकिन जो भी सियुक्तुमॉर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वांपे परदेशत्रक्स हैं ना वांपे आज हम रहेंगे आज वांपर बोर्डर पर रहेगी जंता अब देखेंगे आपको कौन छूटाएगा वांपर बहुत करते थे कäter जी हमें हम आज है नहीं मैं आज पूरा दिन नी रहें आज रात कुन नी रहें कल दिन मनी रहेंगे ये जनता रहेगी वहां पर जो कहते थे जी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली नहीं तुम छेड़ा खानी करोगे तो यह जनता गाउं की तैयार बट्टी है और अपना समार्व हैं बॉर्ड रू को इनको आणगे है आमने भी बहुत काम है पूरे देश भर में ये छेड़ा करते हैं दिल्ली सरकार भी करतें बाराथ सरकार भी और ये उत्तर प्रदेश सरकार भी करें करोगे जो मोर्चे हैं उस पे बी अपना ध्यान रखो सायूक तुमोर्चा जो भी फैसला लेगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगहा रखो बोर्ड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोर्डर खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्य लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगेसन लगाते हैं आज इनोंने के वहां का बोर्डर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा करते रहेंगे कि बोर्डर खोले जा रहे ये करा जा रहा हमने ये कहा कि सहीउक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोर्डर खोले गए अज सहीउक्त मोर्चा तेह करागा बोर्डर खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं बिखरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहाँ पर उसकी कुटाई की मसीन लेकर जाएंगे दिल्दी के लोगों तो बिल्गुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती है बहुत बढ़ी हाँ टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिल्गुल ताजा पीसका जागा उन लोगों भी मॉल के बाहर भी कागा जो बड़े- मॉल यहां पर बाजरे काताएं सब्सक्राइव कहां कि लगा के बाजरे काटा मखी काटा ग्याहूं एक सब्सक्राइब कि असें लुग के बाहर चाकी लगा करोई rolls skating Katar jur function में जायके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगाके किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगे आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनीन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो जद है आने की अभी जोड़ थैंद आएगे सयुक्तमोर्चे कर कहई सेंयुक्तमों परुषिए के साथ माऋएंगे आपनी फसले लेंगे और दिल्ली में बेच्छे का हम तो सही उक्तुमोर्चे से यह कह रहेंगे कर लो फैसला लेकिन जो भी सही उक्तुमोर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वहां पे परतेशसर्दिक्स हैं ना वहां पे आज हम रहेंगे। आज वहां पे बोडर पे रहेगी जनता। अब देखेंगे आपको कौन चुटा आएगा वहां पे? पहले बोट करते थे के जी हमें हम आज पूरा दिन नी रहें। आज रात कुने रहने गर कल दिन मनी रहेंगे ये जनता रहेगी वहां पर जो कहते थे निजी है नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली नहीं तुम छेड़ा खालनी करोगे तो यह जनता गाहों की तयार बट्थी है और अपना समालो वही बोड्रू को इनको आणके हैं हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में ये छेड़ खालनी करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है बारा सरकार भी और या उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दुन्नु छेड़ खालनी करें अपने बोड्रू को समालो मुहाँ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सहीउक्त मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए है और निगहा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी पोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्दे लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी ये एलिगेशन लगाते हैं आज ये रोने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे है ये करा जा रहा हमने ये कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोड़र खोले गए अस्युक्त मोर्चा तेह करागा बोड़र खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले मसीन लेकर जाएंगे महीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिलुकुल ताजा दान मिलना चाहिए आट्टा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेक्नोलोजी आज कल तो वहीं आट्टा बिलुकुल ताजा पीस का जाएगा उन लोगों भी मोल के बाहर भी का गागा जो बड़े-ोबड़े मोल है जहां पे बाजरे काट्टा एक सुना चाकी लगा के बाजरे काट्टा मखी काट्टा ग्यहूं काट्टा उसी मोलक के बाहर चाकी लगा कर वहाई टेक्टरों को समान जाके और वहाँ बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का एरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोगों पर एलिगेशन लगाके किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिंदे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहां पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भाई निगा रखो आप जाद 해 अने के अभी जोड़तनी जब आएंगे सयुकतो मर्च अगर कहगा हम टेक्तरू के साथ भाएंगे अपनी फसले लेका आएंगे और दिल्ली में बेच्छे का हम तो सेयुक्तुमोर्चे से यह कह रहेंगे कर लो फैसला लेकिन जो भी सेयुक्तुमोर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हुम आज ना महां पे परदेशा नग्स है ना महां पर आज हम रहेंगे आज वहां पर बोडर पर रहेंगे जनता आप देखें आपको कौण छुटा आएगा पर पहले बोद करते थे कि आम हम आज बात कुझा रहने कर कल दिन में नहीं रहेंगे यह जंता रहेगी वहां पर जो कहते थे नहीं कोई खाली होगे जी कोई खाली में तुम छेड़ा खानी करोगे तो यह जंता गाउं की तयार बठी है और अपना समाळो वह ही बॉटरू को इनको AGAण खें आमें भी बहुत काम है पूरे । यह सरकार भी करती है बारश सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें देड़ स्डे़ खानी करे अपने बॉटरू को समा लो मुहाँ पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सहीउक्त मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ तुमें खड़े हुए हैं और निगा रखो बोड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घट्रा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि यह हो क्या रहा है कभी बोड़र खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिन्द्र लगा के दिखाने की कोशिश करते हैं कभी यह एलिगेशन लगाते हैं आज इनो ने के वहां का बोड़र खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखाते रहेंगे कि बोड़र खोले जा रहे यह करा जा रहा हमने यह कहा कि संयुक्त मोर्चे को हम बताएंगे कि कहा कहा के बोड़र खोले गए अस्युक्त मोर्चा तेह करागा बोड़र खोलेगा तो सबसे पहले जाने वाले लोग तो दिल्ली में किसान हैं जिनकी फसले नहीं कहीं भी खरी जो अपनी फसले MSP से कम पर देश के परधार मंत्री ने कहा अपनी फसले मंडी के बाहर कहीं पर भी वहां पर उसकी कुटाई की मसीन लेख जाएंगे वहीं कूट के दिल्ली के लोग को तो बिल्कुल ताजा दान मिलना चाहिए आटा चक्की जाएगी टेक्टर के पिछे लग जाती हैं बहुत बढ़िया टेकनोलोजी आज कल तो वहीं आटा बिल्कुल ताजा पीस कर जागा उन लोग के बाहर चाकी लगा कर वहीं टेक्टरों में समान जाके और वहां बेच जागे नहीं कहीं पर भी बेच लोग तो खुल गया बाजार देश का अरे क्यों देश की जंता का बेवकूप बना रहे बात्चीत नहीं करेंगे लोग उपर एलिगेशन लगा के किसानों को यहां से चले जाएं छोड़के और तुम इस देश के किसानों की फसलों को लूटने का काम करो वो टाइम आगया आप 11 महिन्दे हो गए आज भी हमने नहीं कहा कि आज किसान वहाँ पर जाए हम आज सुबह से बोले इनिन को देख रहे दो एक कर क्या रहे हैं अपनी बॉर्ड रुपे भई निगा रखो जद्येख अने की अभी जोड похिं जब आएंगे सयूकतमोर्चा कर कहगा हम टेक्टरू के साथ मां आएंगे अपनी फसले लेक आएंगे और दिल्ली में बेच्छे का अम तो सेयुक्तुमूर्चे से ये कह रहें कि कर लो फैसला लेकिन जो भी सेयुक्तुमूर्चे का फैसला होगा हम उसको माननेंगे और हम आज ना वहां पर परदे सद्रक्स है ना वहां पर हम रहेंगे आज वहां पर पोडर पर दोटर पर हम लिएगी और देखने आप आपको कोण चुटाएगा वहांपर इchuss स मैं पहले बोट करतेब करते थे तो यह जन्ता गाउं की तयार बढ़ती है ए अपना समालो वही बोर्डरुक। को इनको अज़र के हमें भी बहुत काम है पूरे देश भर में यह छेड़ खान नहीं करते हैं दिल्ली सरकार भी करती है 12 सरकार भी और यह उत्तर प्रदेश सरकार भी करें दोन्दू छेड़ खाननी करें अपने बॉर्डर को समालो महां पे आते जाते रो अपना घर खेत का काम भी करते रो और जो मोर्चे हैं उस पे भी अपना ध्यान रखो सयुक्त मोर्चा जो भी फैसला देगा हम उसके साथ में खड़े हुए हैं और निगहा रखो बॉर्ड़ा रहा और हम भी दिन की क्या घटरा करम दिन में हुआ उसको देखते रहे कि ये हो क्या रहा है कभी बोर्डर खोलने की बात करते हैं कभी जैसी भी बड़ी-बड़ी मसिंद्थ लगा के दिखाने की कोशिस करते हैं कभी ये ऐलिगेसम लगाते हैं आज इनों ने के वहां का बोर्टर खोल दिया कुछ मीडिया के लोग इसको बहुत बड़ा चड़ा के दिखते रहेंगे कि बोर्टर खोले जा रहे ये करा जा रहा